तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक यूनिक चीज बनाकर दिखाने वाला हूं और आपने थंबनेल में भी देख लिया होगा। जी हाँ, आज हम एक एलोवेरा से चलने वाला बैटरी बनाकर दिखाने वाले हैं और ये एकदम रियल वीडियो है। आपको मैं सब कुछ बताऊंगा, वीडियो में देखते रहना, आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, इसको बनाने के लिए यहाँ पर मैं सबसे पहले एक कंटेनर लिया हूँ और उसके बाद हम लेंगे एक सेल। आप कोई सी भी सेल का यूज कर सकते हो, डबल ए, ट्रिपल ए या फिर जो बड़ी वाली आती है उसका भी यूज कर सकते हो। तो सबसे पहले हम इस सेल को खोल लेंगे। तो यहाँ पर इस सेल को खोलने के लिए मैं इस कटर का यूज कर रहा हूँ, आप लोग देख सकते हो। तो इसको एक एंड से पकड़ के कुछ इस प्रकार से काट लेना है और दोनों तरफ इसी प्रकार से काट लेंगे तो जो हमारे जो खोल है बाहर की वो बाहर आ जाएगी आसानी से, देख सकते हो। और इसको थोड़ा आराम से खोलना है क्योंकि ये जो है आपके हाथ में लग सकता है और कट भी सकता है। तो देख लो ये खुल चुका है। तो अब हम इसको निकाल लेंगे और ये जो बाहर का जो स्टील का प्लेट है वो हमारे कोई काम का नहीं है, वैसे काम का तो है लेकिन अभी इसमें कोई काम का नहीं है। तो देख लो इसको हम हटा देंगे और इसके ऊपर जो टर्मिनल लगा हुआ है वो भी हमारे कोई काम का नहीं हो तो उसको भी हम हटा देंगे बाद में। तो सबसे पहले इस ब्लू कलर की जो ऊपर पॉलीथीन लगी हुई है उसको हम हटा देंगे, जो कि एक प्लास्टिक की लेयर है। और उसके बाद इस कटर की मदद से इसके ऊपर जो प्लास्टिक के लेयर है उसको भी हम हटा देंगे आसानी से। और आप लोग ध्यान से करना क्योंकि कटर है, आपका हाथ कट सकता है, थोड़ा सावधानी के साथ करोगे तो ज्यादा अच्छा है। देख लो हमारी जो ऊपर की जो प्लास्टिक की लेयर है वो आ चुकी है और इसको हम आराम से निकाल लेंगे। और इसके ऊपर जो एक आपको टर्मिनल दिख रहा होगा उसको भी हम हटा देंगे तो वो इसी के साथ बाहर आ जाएगा। और आप यहाँ पर देख सकते हो हमने इसकी कवर को हटा दिया है और हमको इसकी सिर्फ दो चीज की जरूरत है, आप लोग देख सकते हो। एक जो पहली चीज है वो है इसके बाहर की जो जिंक की लेयर है, मतलब कि जो जिंक की इसकी बॉडी बनी है वो हमारे काम की है। और ऊपर जो आपको एक इलेक्ट्रोड दिख रहा होगा उसको भी हमारे जरूरत है, तो उसको हम आराम से निकाल लेंगे। और ये जो प्लास्टिक का उसको पहले आराम से निकाल लेना है ताकि हमारे जो इलेक्ट्रोड है वो ना टूट जाए। तो देख सकते हो इसको मैंने निकाल लिया है और अब हम इस प्लास की मदद से, मतलब कि प्लायर की मदद से इस इलेक्ट्रोड को पकड़ के आराम से निकाल लेंगे। ध्यान से निकालना है कहीं हमारा इलेक्ट्रोड टूट ना जाए, क्योंकि अगर टूट जाएगा तो दिक्कत होगा। तो आप लोग देख सकते हो हमारी जो इलेक्ट्रोड है वो आराम से मक्खन की तरह बाहर आ गई है। और अब हम इसको अलग कर लेंगे और जो हमारी जो पूरी बॉडी है जिंक की, मतलब कि जो सेल की पूरी बॉडी है उसको भी हम बीच से कट कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक कपड़ा को बिछा दिया है क्योंकि जब हम इसको कट करेंगे तो इसके अंदर का जो पूरा कचरा है वो हमारे टेबल में बिखर जाएगा, जिससे हमारी टेबल जो है वो खराब हो सकती है। तो देख लो मैं यहाँ पर इस हैक्सॉ की मदद से इसकी पूरी बॉडी को कट कर लूंगा। तो आप लोग देख सकते हो मैंने इसको कट कर लिया है और इसके अंदर से कुछ पाउडर जैसा निकल रहा है। तो मुझे नहीं पता है क्या है, अगर आपको पता है तो comment बॉक्स में comment करके जरूर बताना। और देख सकते हो मैंने इसको खोल दिया है और टेस्टर की मदद से मैं इसके ऊपर की जो जिंक की परत है उसको भी निकाल लूंगा। तो आप लोग इस प्रकार से निकाल सकते हो और ये कुछ पीसेस में निकलेगा। ये शायद थोड़ा सा सड़ गया है या फिर कुछ हो गया है क्योंकि ये पूरा सहेगा नहीं निकल रहा है, कुछ अलग अलग पार्ट में होकर ये निकल रहा है। तो हो गया, इससे भी हम काम चला लेंगे। तो यहाँ पर हम एक इलेक्ट्रोड लेंगे, आप लोग देख सकते हो, जो कि हमने सेल में से निकाला था। तो इसको हम दो पीस में कट कर लेंगे और यहाँ पर मैं इस हैक्सो का यूज करके इसको कट कर रहा हूँ।
आप लोग देख सकते हो इसको मैंने दो पीस में कट कर लिया है और हम इन दोनों इलेक्ट्रोड के टिप में कुछ इस प्रकार का एक कट बनाएंगे हैक्सॉ की मदद से, आप लोग देख सकते हो। और ये कट मैं क्यों बना रहा हूं, अगर आप वीडियो को देखोगे तो वीडियो में आपको सब कुछ पता चल जाएगा। तो देख सकते हो यहाँ पर मैंने इन दोनों इलेक्ट्रोड के टिप में कुछ इस प्रकार से मार्क बना लिया है या फिर कट बना लिया, आप लोग जो भी कह सकते हो। इसमें आपका थोड़ा हाथ गंदा जरूर होगा। उसके बाद यहाँ पर मैंने एक प्लास्टिक कंटेनर लिया है, आप लोग देख सकते हो। आप अपने हिसाब से कोई भी कंटेनर बना सकते हो। तो मैंने बनाया नहीं, यहाँ पर मेरे पास एक बना बनाया कंटेनर मैं उसी का यूज कर रहा हूँ। तो उसके बाद हम एक पीवीसी शीट कट कर लिए, आप लोग देख सकते हो। तो इसका यूज हम एक सेपरेटर के तौर पर करेंगे। मैं इस डब्बे के बीच में इसको लगा लूंगा और ये एक सेपरेटर का काम करेगा। तो उसके लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक रबड़ का पीस लिया, आप लोग देख सकते हो, जो कि कच्चा रबड़ जिसको कहते हैं काफी लोग। तो इस प्रकार से हम इसके तीन तरफ में लगा लेंगे, मतलब कि जो चौथा ऊपर वाला हिस्सा है वहां पर नहीं लगाएंगे, बाकी इन तीनों साइड्स पर हम इस रबड़ को इस प्रकार से लगा लेंगे ताकि ये हमारे वाटर प्रूफ बन जाए और एक प्रकार से इसमें हमारे जो जो हमारी इसमें लिक्विड रहेगी वो दूसरे सेक्शन में ना जाए। तो आप लोग देख सकते हो मैंने इसके तीनों तरफ इस प्रकार से रबड़ लगा लिया है और इसके जो ऊपर वाला पोर्शन है वहां पर मैं कुछ इस प्रकार का कट बना ले रहा हूं, आप लोग देख सकते हो। आपको वीडियो में पता चल जाएगा कि मैं ये कट क्यों बना रहा हूँ। तो इसके बाद हम इस पूरे सिस्टम को, मतलब कि इस पीवीसी शीट को हम इस कंटेनर के अंदर रखेंगे, आप लोग देख सकते हो। और इसके चारों तरफ हम अच्छे से दबा देंगे ताकि हमारी जो वाटर है, मतलब कि जो भी हम इसमें पदार्थ या फिर जो भी लिक्विड डालेंगे वो लीक ना हो, मतलब कि दूसरे सेक्शन में ना जाए गलती से भी। तो इसके बाद हम इसमें थोड़ा बॉन्ड फिक्स या फिर जो फेविक्विक जो भी एडहेसिव होता है उसको भर लेंगे ताकि अच्छे तरीके से वाटर प्रूफिंग हो जाए। उसके बाद यहाँ पर मैंने इस कंटेनर के ढक्कन को लिया, आप लोग देख सकते हो। और उसके बाद हम इन कंटेनर के दो तरफ में कुछ इस प्रकार से होल कर लेंगे सोल्डरिंग आयरन की मदद से। और ये दोनों तरफ में एक ऑपोजिट डायरेक्शन में यहाँ पर मैं होल बना रहा हूँ। तो यहाँ पर मैंने एक वायर लिया, आप लोग देख सकते हो, और इस वायर को मैं छील लूंगा अच्छे तरीके से और इस वायर को इस इलेक्ट्रोड के ऊपर कुछ इस प्रकार से लगा लेंगे। और आप लोग जानते हो कि इसमें शोल्डरिंग या फिर कुछ भी नहीं होता है, और अगर आप इसको नॉर्मल ही टाई करोगे तो वो सरक के वापस पीछे आ जाएगा। तो इसलिए मैंने यहाँ पर इस प्रकार का कट बनाया था ताकि हमारा जो वायर है वो बाहर ना आ सके। और उसके बाद इसी वायर के दूसरे छोर पर हम इस जिंक वाले जो प्लेट है उसको भी इस प्रकार से लगा लेंगे। और इस प्लेट पर भी मैंने थोड़े से दो टो कट बनाए थे ताकि हमारी जो वायर है वो ना फिसले। आप लोग देख सकते हो मैंने इस प्रकार से इसको बना लिया है। वहां पर हम इसको फेविक्विक डालकर अच्छे से चिपका देंगे ताकि ये हिले डोले नहीं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने इन दोनों वायर के एक तरफ इलेक्ट्रोड और दूसरी तरफ हमारी जो जिंक प्लेट है उसको लगा लिया है। और इन दोनों के दूसरे एंड पर हम एक बोल्ट लगा लेंगे, नट बोल्ट, और इस नट बोल्ट को हम इस ढक्कन के ऊपर इस प्रकार से लगा लेंगे और ये हमारा एक टर्मिनल के तौर पर काम करेगा। तो यहाँ पर हम इन दोनों नट को इसी प्रकार से लगा लेंगे, आप लोग देख सकते हो। तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पर मैंने इस प्रकार का एक स्ट्रक्चर बना लिया है और हमको देखना है कि ये जो दोनों हमने लगाए थे जो कि इलेक्ट्रोड और हमारे जो जिंक प्लेट है दोनों एक सीरीज में होनी चाहिए। तो अब आते हैं इसके मेन इंग्रेडिएंट के ऊपर, जो कि है हमारी एलोवेरा। तो यहाँ पर मैं एक छोटा सा एलोवेरा कट कर ले रहा हूँ। ये भी फिर भी मैंने थोड़ा बड़ा काट लिया है क्योंकि हम एक छोटी सी सेल बना रहे हैं एक एक्सपेरिमेंट के लिए, तो यहाँ पर इतनी बड़ी भी हमको जरूरत नहीं है, तो ये हमारे काम आ जाएगा, दूसरे काम आ जाएगा हमारे। सबसे पहले हम इसकी जो साइड्स है उसको कट कर लेंगे और ये हमारे काम की नहीं तो इसको हम निकाल देंगे और इसकी जो ऊपर वाली जो लेयर है उसको हम हटाएंगे आराम से। तो वैसे भी मैं एलोवेरा का यूज करता ही रहता हूं और बाकी जो एलोवेरा है वो वेस्ट भी नहीं होगा क्योंकि मैं एलोवेरा को अक्सर अपने चेहरे पर लगाते रहता हूं। तो देख सकते हो इस प्रकार से आपको इसको घिसना है ताकि इसमें जो पूरी जो लिक्विड पदार्थ है, जो कि हमारी जो आप लोग देख सकते हो, जो भी आपको लग रहा है, मुझे थोड़ा गंदा जैसा लग रहा है, आपको चिपचिपा टाइप का लगेगा, आप लोग छुओगे तो आपको समझ में आ जाएगा किस प्रकार से आप लोग लग रहा है। अगर आपको दिख रहा है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बताओ कि आपको किस प्रकार का लग रहा है। तो ठीक है, इस प्रकार से हम इसको निकाल लेंगे और ये जो हमारी जो पूरी एलोवेरा है उसको हम पूरा निचोड़ देंगे, मतलब कि जो पूरी इसकी जो लिक्विड है उसको हम पूरा निकाल देंगे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने पूरे एलोवेरा के जेल को निकाल लिया है और हम इस एलोवेरा जेल को इन दोनों सेक्शन में, मतलब कि जो हमने सेपरेटर लगाया था, दोनों तरफ भर लेंगे और दोनों तरफ बराबर होना चाहिए। आप लोग देख सकते हो मैंने दोनों तरफ बराबर भरा है और हमारा जो एलोवेरा है वो हल्का सा भी वेस्ट नहीं हुआ है, एकदम बराबर मात्रा में हमने एलोवेरा को निकाला था। उसके बाद हम इस ढक्कन को लगा लेंगे और आप लोग देख सकते हो जिस तरफ हमारे ढक्कन में जिंक प्लेट है वो हमारे कंटेनर में जहां पर इलेक्ट्रोड है वहां पर जाएगा और दूसरी तरफ जस्ट उसका ऑपोजिट होगा। तो जिस तरफ हमने ढक्कन में हमारी जो इलेक्ट्रोड है वहां पर हम पॉजिटिव बना देंगे कुछ इस प्रकार से, क्योंकि हमारी वो पॉजिटिव टर्मिनल हो जाएगी और जहां पर हमने जिंक प्लेट लगाई थी ढक्कन में वो हमारी नेगेटिव टर्मिनल हो जाएगी। तो आप लोग देख सकते हो फ्रेंड्स, हमारी जो बैटरी है, मतलब कि हमारी जो एलोवेरा बैटरी है बनकर तैयार हो चुकी है। ये पूरी तरीके से नेचुरल है और ये बिल्कुल भी फेक वीडियो नहीं है, मैं आपको जस्ट आपके सामने दिखा रहा हूँ। यहाँ पर मेरे पास एक मल्टीमीटर है जो कि एनालॉग वाली है। तो यहाँ पर मैं इसको डीसी 10 वोल्ट में सेट कर रहा हूँ और आपके सामने मैं चेक करके दिखा रहा हूँ। मैंने इसको जरा सा भी चार्ज वार्ज कुछ भी नहीं किया है, जस्ट आपके सामने दिखा दे रहा हूँ। देख सकते हो जैसे ही मैंने इसके पॉजिटिव में इसको लगाया, हमारे जो नीडल है, मतलब कि मल्टीमीटर के जो कांटा है वो बढ़ गया है और हमारी जो कांटा है वो 1 से लेकर 1.2 वोल्टेज तक बढ़ रहा है, मतलब ठीक ठाक ये काम कर रहा है। और मैं अब आपको इससे कुछ कुछ जलाकर भी दिखा देता हूँ। तो मैं आपको इससे एलईडी जलाकर दिखाता हूँ। आप लोग देख सकते हो हमारी जो एलईडी है वो हल्की सी भी नहीं जल रही है, क्योंकि हमारी जो बैटरी है वो 3 वोल्ट तक होनी चाहिए तब जाके हमारी जो एलईडी है वो जलेगी, क्योंकि ये 3 वोल्ट की एलईडी होती है और हमारी जो बैटरी है वो उतना इलेक्ट्रिसिटी जनरेट नहीं कर पा रही है। ये हमने एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट के लिए बनाया था। अगर आप इसमें थोड़ा सा बड़े कंटेनर में अलग-अलग सेक्शन में बनाओगे तो हो सकता है आपकी जो वोल्टेज है, हो सकता है नहीं कंफर्म आपकी जो वोल्टेज है वो बढ़ जाएगी। यहाँ पर मैंने सिर्फ 2 सेक्शन बनाया है, मतलब कि इसमें एक से डेढ़ वोल्ट तक ही निकलेगा। अगर आप इसमें ज़्यादा सेक्शन बनाओगे तो आप तीन वोल्ट, साढ़े चार वोल्ट या फिर सात वोल्ट तक अपना बना सकते हो और उसे ज़्यादा भी बना सकते हो। और इसमें कम मैं पहले बता दे रहा हूँ, इसमें उतना एम्पियर नहीं होता जिससे कि आप सोच रहे हो कि मोटर चला लेंगे, वो सब नहीं चलेगा। सिंपल आप इसमें एक इलेक्ट्रिक बल्ब जो होता है, मतलब कि एलईडी बल्ब, वो आप जला सकते हो और ये प्रोजेक्ट के लिए काफी सही रहेगा। और फ्रेंड्स ये एकदम रियल वीडियो मैं आपके सामने दिखा रहा हूँ, अगर भरोसा करते हो तो आप लोग कर सकते हो। तब तक के लिए thanks for watching.